Good morning everyone, welcome back to my channel Indian YouTuber Priya Chandel. Friends, आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो एक फ़ेमस स्ट्रीट फ़ूड रेसिपी है, वेज चाउमीन या वेजिटेबल नूडल्स। ये बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज स्टार्ट करते हैं ये रेसिपी। तो फर्स्ट मैंने यहाँ नूडल्स जो हैं उसे बॉईल करने के लिए रख दिया है। मैंने यहाँ बहुत पानी लिया है और उसमें ये नूडल्स बॉईल करने के लिए रख दिए हैं। बॉईल करते टाइम मैंने इसमें थोड़ा नमक ऐड किया। मैंने कुछ इंग्रेडिएंट्स लिए हैं और कुछ वेजिटेबल्स कट करके रखे हैं, cabbage, capsicum, carrot, onion, green chilli और ये ऑल सॉस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने जो नूडल्स हैं वो बॉईल हो चुके हैं और उन्हें स्ट्रेन करके रख दिया है और उनके अंदर मैंने हल्का सा ऑयल लगा दिया है ताकि वो चिपके नहीं। और यहाँ मैंने ये कढ़ाई ली है और उसके बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी रिफाइंड ऑयल। और ऑयल लेने के बाद अब मैं यहाँ पर इसे हल्का सा गर्म होने दूँगी और गर्म होने के बाद मैं इसके अंदर ऐड, यहाँ ऑयल जो है गर्म हो चुका है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये कटा हुआ प्याज, ऑनियन, और इसे मैं अच्छे से थोड़ी देर पका लूँगी ऑनियन को। और ऑनियन के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी फिर बाकी की वेजिटेबल्स। फर्स्ट मैं ऑनियन पका लूँगी और यहाँ ऑनियन पक चुका है थोड़ा सा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये कैप्सिकम, शिमला मिर्च और ये पत्ता गोभी, कैबेज और ग्रीन चिली एंड कैरेट। अब मैं इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ी देर इनको पका लूँगी ताकि इनका जो थोड़ा कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। और मैं देखिए इसको पका रही हूँ। देखिए यहाँ मेरे वेजिटेबल्स जो हैं अच्छे से अब कुक हो चुके हैं। और उसके बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये बॉइल्ड नूडल्स जो मैंने आपको बताया था। मैंने इसमें हल्का सा ऑयल लगा के पहले रख लिए थे बॉईल करके। अब मैं देखिए इसे यहाँ ऐड कर दूँगी और इसके बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। और मिक्स करने के बाद हल्का सा मैं इसे मिक्स करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक, सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग। और उसके बाद मैं ऐड करूँगी इसमें ब्लैक पेपर, काली मिर्च पाउडर। ये भी मैं इसमें स्वाद के अनुसार ही यूज़ करूँगी। जितना आपको स्पाइसी चाहिए, जितना आपको तीखा चाहिए उतना आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद मैं इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी एक बार।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये सॉस बाकी की। तो फर्स्ट मैं इसमें ऐड करूँगी ग्रीन चिली सॉस एक स्पून, और उसके बाद इसमें ऐड करूँगी सोया सॉस थोड़ा सा, और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी वाइट विनेगर थोड़ा सा, और इसके बाद अब मैं इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। एक स्पून की हेल्प से मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मैं इसे देखिए हल्के हल्के से मिक्स करती रहूँगी अच्छी तरह से, ताकि जो सारी सॉसेज सॉस हैं और सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए नूडल्स के साथ। तो मैं इसे हल्के हल्के से मिक्स कर लूँगी। देखिए यहाँ मैंने नूडल्स अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और अब ये बनके तैयार हो चुके हैं। तो अब मैं इसे यहाँ आपको सर्व करके दिखाती हूँ। यहाँ मैंने अपनी नूडल्स जो हैं प्लेट में सर्व कर दिए हैं और ये देखने में बिल्कुल बाज़ार जैसे लग रहे हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी बने थे। तो प्लीज़ फ्रेंड्स ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye to.